हालो, मैं शाली नियूव लीकर। मेरे चैनल में आप सबका बहुत स्वागत है। अच्छे चल रही है ना बहुत अच्छे अच्छे कमेंट्स आ रहे हैं आप लोगों के के मेरे चैनल देखने के बाद आप लोगों कुझी फड़ाई है बहुत ही आसान लगने लगी है जो स्पेशेली बच्चों को हिंदी और मराठी से डर लगता था अभी उन्हों का जो डर है वो कम्प्लिटली खतम हो गया है और उन्हों के अच्छे दोस्ती हो गई है हिंदी और मराठी से क्यों? ठीके उन्हों ने देखा है शाली बुलिकर का चैनल और मैं उन्हों के और भी कुछ थोली डिफिकल्टीस है उन्हें दूर करने के लिए भी मैं एक वीडियो अपलोड करने वाली हूँ ताकि बच्चों को प्रॉपर्ली गाइडेंस मिले कि उन्हें किस तरह से फिर से मराठी और हिंदी में पका करने के लिए उनका मराटी और हिंदी का confusion दूर करने के लिए एक video upload करने वाली हो तो उनका confidence level और high का तो आज मुझे कुछ students तो में पिष्ट किया हुआ है जो आप लोगा 7th standard का science का जो first lesson है The Living World Adaptions and Classification ये मेंने lesson explain किया हुआ है अगर आपने नहीं देखा है तो जरूर देखिए और इसमें ये जो table दिया हुआ है page number 7 पे तो ये table fill करके चाहिए था कुछ बच्चों को तो आज मैं सिर्फ आपनों के लिए table complete करके दे रही हूँ Complete the following chart from your own observation तो आपके observation के हिसाब से आपनों को ये chart complete करना है तो इसमें उन्होंने जो chart दिया है उसमें तीन parts किये है उन्होंने एक तो है adaptation दूसरा है animal कौन सा आता है उसमें और थर्ड है use of adaptation तो बुलो उसका जो use क्या है उनके adaptation का तो adaptation में आया है फर्स शार्ट दिथ हैने नुकीले दात तो किसके होते है लायन और टाइगर की होते है क्यों होते है to tear the flesh जो जानवर मुलों मारते है न तो उनकी जो flesh होती है मास के उसको खीचने के लिए उनकी दात जो होते है वो लुकीले होते है शार्ट होते है long and pointed big याने चोच लंबी और pointed चोच किसकी होते है तो king fisher और crane की होती है तो क्यों होती है use of adaptation क्या है to capture the fish in water तो पानी के अंदर जो fish होते है उन्हें पकडने के लिए उनकी जो beak होती है वो लंबी होती है और pointed होती है short beak किसका होता है छोटा वाला चोच किसका होता है तो sparrow to pick the grain long and sticky tongue लंबा और चिक्चिपा tongue किसका रेता है तो garden lizard और frog का रेता है to catch the insects किसे insects को पकडने के लिए long neck लंबा वाला गला किसका होता है तो giraffe, emo bird और ostrich bird का होता है तो birds में उनका जो ये long neck होता है वो क्यों use में आता है उनों को to have a long distance gaze दूर का भी जो उनका खना है वो खा सकते हैं और giraffe to eat leaves from the top of the tree तो कितनी भी उन्चाई पर अगर पते होंगे तो वो खा पाई इसके लिए उसका जो गड़ा होता है वो लंबा होता है तो ये है इस तरह से chart complete करना है आप लों पर मुझे इतना ही demand था विन इतना ही बनाया है और वी वीडियो में बना रहे हूँ आप लों के लिए मुझे पता है आप लों बहुत ही बेसबरी सेициबर करे हैं मेरे वीडियो का लेकिन ज़रा यहाँ पर मेरे यहाँ पर नेटों का थोड़ा प्रोब्लिम चल रहा है otherwise मैं दिन में पाथ शे वीडियो अपलोड करती हूँ यह है मेरे कैपेसिटी लेकिन नेटों सलो चलने की वज़े से फटापफट वीडियोज अपलोड नहीं हो पारे हैं तो प्लीज थोड़ा कॉपरेट कीजिएगा मेरे साथ और मैंने ये चैनल बनाया किसके लिए है भई आप लोगों के लिए ही तो मैं कर रहे हूँ ये सब भेनत तो आप लोग जितना जादा सिखोगे उतना मुझे साथिस्फेक्शन मिलेगा कि मुझे जितना नॉलेज है उसका यूज मेरे स्टूरेंस पर उनको हो रहा है तो चलो फिर अगली वीडियो के लिए थोड़ा वेट कीजिए All the best and बाइबाई कि मुझे साथिस्फेक्शन मिलेगा